ट्रेन नमबर जीरो चालीस अर्शाट लास्ट ट्रीप है आज और यहां अंतिम ट्रीप आज चल रही है जो की नई दिलिस आई है और दर्भंगा को जाएगी यह ट्रेन ट्रेन कूल मिला करके तीनो ट्रीप में हमने स्ट्रेन को कैप्चर नहीं कर पाया और अंतिम जो ट्रीप है फाइनली कैप्चर कर ही लिया और अभी भी यह ट्रेन करीब करीब चार घंटेlles लेट चल रही है चुकि इस ट्रेन का आने का सही वक्त दो वज़के 45 मिलाट पर थाल लेकिन यह ट्रेन अभी आई है 6 वजे कड़ी तो कूल मिलाकर यह ट्रेन साधे 3 घंटे लेट हो चुकी है जिसमें देख सकते हैं आप ज्यादा भीर्ड तो नहीं देख पा रहा है लेकिन यहीं इंपोर्टेन ट्रेन है क्योंकि इस रूट के लिए मात्र एक ऐसी ट्रेन है जो सही समय सही टाइम टेबल के अनुसार सही रूट पर इस ट्रेन को दिया गया है जो की मातर चाइट रिफ के लिए ही दिया गया है इसके बाद इस ट्रेन का परिचालन बंध हो जाएगा आज के दिन हथर्भांगा से भी प्रस्टान कड़ेगी और नई दिली की ओर जाएगी इसके बाद यह ट्रेन बंध हो जाएगी लेकिन इसी तरह की ट्रेन की जरूरत है इस रूट पर और फाइनली जो इस रूट का समय है वो काफी अच्छा लगता है क्योंकि साम के समय में दरभंगा से 6 बजे खुलने का है और इसी तरह जो है कि यह पहुंचने का समय भी सीता मरी दरभंगा दो बज़ के 45 या तीन चार बज़े करीब दरभंगा तक छोड़ देती है क्योंकि इस रूट पर ऐसी ट्रेनों की कमी है लिच्छवी एक्सप्रेस है सदभावना एक्सप्रेस है जो इस रूट के लिए ट्रेने तो है लेकिन सही समय नहीं होने के कारण कई यातरी मुझाफर फुर दरभंगा के चकर लगाते हैं खास करके सीता मढ़ी के लोग को लिए यह वरदान सावित हो सकता है अगर यह ट्रेन इसी समय सारणी के साथ नियमित कर दिया जाता है तो बाकी दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा कॉमेंट करके वसे बताएगा वीडियो फसंद आया हो तो वीडियो को लाइक वसे केज़ेगा मिलते हैं आपसे फिर से किसी अन्य वीडियो के साथ तब तक लिए जय हिन और जय भारत